हेलो दोस्तों, मैं हूं वैभव और आप देख रहे हैं Beats For Biology. आप मुझे इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म Unacademy पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो आज की इस लेसन में हम बात करने जा रहे हैं Cockroach के बारे में, जिससे एक क्वेश्चन का वेटेज तो होता ही है, चाहे एम्स हो या नीट हो या कोई भी एग्जाम हो, और क्वेश्चन डायरेक्ट एनसीईआरटी से ही पूछे जाते हैं। तो चलिए इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को फोकस करेंगे और पूरे एनसीईआरटी के थ्रू आउट देखेंगे इसे। तो चलिए आज हमारे पार्ट है Cockroach. तो Cockroach का फाइलम जहां तक बात है आर्थ्रोपोडा में आता है, क्लास इसका इंसेक्टा है, जीनस अगर देखें तो पेरीप्लानेटा और अमेरिकाना इसका स्पेसीज है। तो पेरीप्लानेटा अमेरिकाना आप याद रखेंगे। साइज की अगर बात करें, कोई नहीं पूछने जा रहा आपसे, 1/4 इंच से लेकर 3 इंच तक होती है इसकी साइज। लॉन्ग एंटीना होता है, लेग्स होते हैं इसके पास, अपर बॉडी वॉल इसकी कंसील होती है हेड से, ठीक है। नॉक्टर्नल होते हैं, ओमनिवोर्स होते हैं, कर्सोरियल होते हैं, फास्ट रनर होते हैं, ये सीरियस पेस्ट होते हैं, वेक्टर होते हैं बहुत सारे डिजीजेस के। हैबिटाट तो जहां नमी होगी, डैम्प प्लेसेस होंगे वहां होते हैं, और पूरी दुनिया में हर जगह पाए जाते हैं। ये जो पहली पैराग्राफ है आपसे इसमें यही पूछा जाएगा Cockroach का साइंटिफिक नेम है क्या, तो पेरीप्लानेटा अमेरिकाना। और इसमें आप फाइलम और क्लास याद रख सकते हैं, आर्थ्रोपोडा और इंसेक्टा। नेक्स्ट हम बात करेंगे मॉर्फोलॉजी के बारे में। मॉर्फोलॉजी खास है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। मॉर्फोलॉजी अगर देखें तो सेगमेंटेड बॉडी होती है इसकी। नेक्स्ट अगर बात करें हार्ड काइटिनियस एक्सोस्केलेटन, पूछा जाता है कि जो Cockroach का एक्सोस्केलेटन है या आर्थ्रोपोडा का जो एक्सोस्केलेटन होता है वो किस चीज का बना हुआ होता है, तो वो काइटिन का बना हुआ है। पूरी बॉडी, अगर पूरे बॉडी को तीन पार्ट में अगर हमें डिवाइड करना हो तो हेड, थोरैक्स और एब्डोमेन, पूरे तीन पार्ट में इसका कैटेगराइजेशन होता है। आगे हम बात करें नेक्स्ट स्क्लेराइट्स। तो जो स्क्लेराइट्स होते हैं तीन साइड से होते हैं। जैसे मानो आप जो एक्सोस्केलेटन आप देख रहे हो तो एक्सोस्केलेटन हर एक जो सेगमेंट होता है उसमें काइटिन के प्लेट होते हैं जिनको स्क्लेराइट्स बोला जाता है। तो जैसे एक माचिस की डिब्बी आप याद करो, मैचस्टिक बॉक्स जो होती है, तो उसमें तीन साइड है, एक तो डोर्सल साइड होगी, एक वेंट्रल साइड होगी और एक लेटरल साइड होगी। जो डोर्सल साइड होता है उसको टर्गाइट बोलते हैं, वेंट्रल साइड को स्टर्नाइट बोलते हैं, और जो लेटरल साइड होता है उसको प्लूराइट बोलते हैं। तो ये आपस में कनेक्ट एक मेम्ब्रेन से होते हैं, आर्टिकुलर मेम्ब्रेन। क्वेश्चन पूछे गए हैं यहाँ से, क्वेश्चन 2015 में आई थी यहाँ से क्वेश्चन। तो आर्टिकुलर मेम्ब्रेन को ही आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन बोला जाता है। ये दोनों नाम एनसीईआरटी में दिए हुए हैं, ठीक है। तो आर्टिकुलर मेम्ब्रेन थीन होती हैं, फ्लेक्सिबल होती हैं। यहाँ से क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, तीन पार्ट इसके कौन है, तो डोर्सल टर्गाइट है, वेंट्रल अस्टर्नाइट है और लेटरल प्लूराइट है। आपस में जुड़े हुए एक मेम्ब्रेन से होते हैं जिनका नाम है आर्टिकुलर मेम्ब्रेन, और एक्सोस्केलेटन काइटिन का बना हुआ होता है। आगे हम बढ़ें ये जो हम अभी देखें हेड, थोरैक्स और एब्डोमेन, तो हर एक पार्ट को थोड़ा देख लें अच्छे से। तो ये जो हमारा पहला पार्ट है हेड, तो हेड आप जानते ही हैं ट्रायंगुलर होता है। Cockroach का जो हेड है हाइपोगैनेथस होता है। हाइपोगैनेथस कहने का मतलब 90 डिग्री पे ये बेंड होता है अगर लॉन्ग एक्सिस अगर देखें तो। नेक फ्लेक्सिबल होते हैं। हेड बना कैसे, तो जब 6 सेगमेंट का फ्यूजन हुआ, फ्यूजन ऑफ 6 सेगमेंट से हेड का फॉर्मेशन होता है। ये बात याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। नेक्स्ट, हेड के जो कैप्सूल होते हैं उनमें 1 पेयर ऑफ कंपाउंड आईज होते हैं, 1 पेयर लॉन्ग एंटीना, जो एंटीना इस तरह निकला हुआ होता है वो 1 पेयर होते हैं, उनमें ही सेंसरी रिसेप्टर पाए जाते हैं। जहां तक माउथ पार्ट्स की बात है तो बाइटिंग और च्यूइंग टाइप, बहुत सारे टाइप होते हैं इंसेक्टा के, तो उनमें जो माउथ पार्ट है इनका वो बाइटिंग और च्यूइंग टाइप इंपॉर्टेंट है। माउथ पार्ट्स में अब होंगे क्या, लैब्रम, लैबियम, मैंडिबल, मैक्सिली और हाइपोफेरिंक्स, ये 5 इंपॉर्टेंट पार्ट है। अब कौन कितने हैं, तो ये जो लैब्रम आप देख रहे हैं तो लैब्रम आपका एक होता है और लैबियम भी एक है, मैंडिबल 2 है और मैक्सिला जो है वो 2 है और हाइपोफेरिंक्स जो आप देख रहे हैं वो एक है। तो ये पूरा पार्ट ये होता है इसमें। तो जो हाइपोफेरिंक्स होता है जिसको टंग बोलते हैं, जो कि एक फ्लेक्सिबल होता है। अब याद रखेंगे एक पेयर नहीं है, ये एक है। और जो पेयर में जहां तक बात है तो एक पेयर मैंडिबल की होती है और एक पेयर मैक्सिला की होती है। लैब्रम को ही अपर लिप बोलते हैं, लैबियम को लोअर लिप बोलते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे थोरैक्स। तो इसमें आपसे क्या पूछा जाएगा, हेड में ये वाला पार्ट आप याद कर लेना, जो माउथ पार्ट्स होते हैं बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप, और ये 5 टाइप हैं इसके। और हेड कैसे बना, तो 6 सेगमेंट के फ्यूजन से ये बना है। नेक्स्ट हम बात करें थोरैक्स, तो थोरैक्स जो होता है तो हेड और थोरैक्स बीच में ये पार्ट है नेक। तो एक्सटेंशन किससे बना, तो प्रोथोरैक्स से एक्सटेंशन से बना। हेड थोरैक्स है, इनमें 3 सेगमेंट्स होते हैं, उनमें पार्ट है प्रोथोरैक्स, मेजोथोरैक्स और मेटाथोरैक्स। तो प्रोथोरैक्स तो आप डायग्राम में देख ही रहे हो। मेजोथोरैक्स, मेजोथोरैक्स से ही फोर विंग्स का फॉर्मेशन हुआ है, वहीं से निकला है फोर विंग्स, और मेजोथोरैक्स से हिंड विंग निकला है। तो ये जो हिंड विंग आती है फ्लाइट में मदद करती है, कुछ इंच तक ये उड़ पाते हैं। और ये हिंड विंग्स ट्रांसपेरेंट होती हैं, मेम्ब्रेनस होती हैं, थीन होती हैं और सॉफ्ट होती हैं। फीचर्स सारे इंपॉर्टेंट है। और ये टेगमिना एक पार्ट होता है, एलिट्रा, जो ब्लैक वाला पार्ट होता है उसको बोलते हैं एलिट्रा या टेगमिना उसको बोलते हैं। मैं डायग्राम में दिखाऊंगा आपको। और 3 पेयर ऑफ ज्वाइंटेड अपेंडेजेस जो कि खास होती है फीचर किसी की, और 2 पेयर विंग्स होते हैं। टेगमिना, तो टेगमिना के फीचर कैसे हैं, ओपेक होती है और डार्क होती है, लेदरी हैं और थिक हैं। 4 wings cover hind wings and full abdomen at rest, this is important point. जो फोर विंग्स होता है वही कवर किए होता है हिंड विंग्स को। जैसे ये फोर विंग्स है, ये हिंड विंग्स को कवर करता है जब Cockroach रेस्ट में होता है। तो जैसे आप ये डायग्राम देख सकते हो, जैसे ये आपको मैंने दिखाया अभी टेगमिना दिखाया और ये हिंड विंग दिखाया, तो आप याद रखना ये अच्छे से। और ये प्रोथोरैक्स, मेजोथोरैक्स, मेटाथोरैक्स ये आप पार्ट देख रहे हैं। नेक्स्ट हम आगे बढ़ें ये भी पार्ट हमने देख लिया। तो आप इसका ये याद रखना कि जो टेगमिना होता है ओपेक और डार्क होता है, और ये तीनों पार्ट याद रखना, प्रो, मेजो और मेटाथोरैक्स। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम। तो ये पार्ट भी आप देख रहे हो जो आपने बात की लैब्रम के बारे में, लैब्रम है, मैंडिबल है। तो काम क्या होता है जनरली मैंडिबल का? मैस्टिकेशन में काम होता है। जो मैंडिबल है मैस्टिकेट करने में काम होता है। यहाँ हाइपोफैरिंक्स है जिसको टंग बोला जा रहा है, ये मैंडिबल है, ग्राइंडिंग रीजन और इंसाइजिंग रीजन, ये मैक्सिला है, लैबियम है और ये मैक्सिला है। ठीक है, तो ये पार्ट हो गए हमारे। मैक्सिला आप देख ही रहे हैं, इसमें ओशिलाई यहाँ पे लेबलिंग है, लैबियम वाला पार्ट। देखिए अब डायग्राम पूछे नहीं जाते हैं नीट में, मैंने 5 सालों से देख रहा हूं मैं, इसमें डायग्राम नहीं पूछे गए हैं। तो डायग्राम से अच्छा है कि आप कहीं और फोकस करें इसके थ्योरेटिकल पार्ट पे। अब नेक्स्ट हमारा पार्ट है एब्डोमेन। तो एब्डोमेन जो 10 सेगमेंट्स होते हैं मेल और फीमेल में जनरली, तो अब सेगमेंट्स इसमें याद रखेंगे, सेगमेंट्स ही इंपॉर्टेंट होता है, हम सेगमेंट भूल जाते हैं। और हेड किससे बना? तो फ्यूजन ऑफ 6 सेगमेंट से हेड का फॉर्मेशन हुआ है। नेक्स्ट हम बात करें लार्जेस्ट और ब्रॉडेस्ट पार्ट होता है, जो 7th sternum होता है फीमेल का, वो बोट शेप्ड होता है। नेक्स्ट फीमेल्स में 7, 8, 9 ये जो स्टर्ना होते हैं जिसको स्टर्नाइट्स बोला जा रहा है, यहीं पे ब्रूड और जेनाइटल पाउच होते हैं, मीन्स यही फॉर्मेशन करता है 7, 8, 9 सेगमेंट्स मिलकर। और जहां तक मेल्स की बात है तो मेल्स में जो जेनाइटल पाउच होते हैं ये एब्डोमेन के पीछे होता है, हिंड एंड पे ये होता है। डॉर्सली और वेंट्रली ये जो सेगमेंट्स हैं आपके 9th और 10th टर्गा मिलकर इसको बाउंड करते हैं। डॉर्सली और वेंट्रली में ये 9th sternum से ये बॉन्डिंग होती है। क्वेश्चन यहाँ से बिल्कुल पूछे नहीं जाते कभी। नेक्स्ट हम बात करें एंटीरियर पार्ट और पोस्टीरियर पार्ट के बारे में। तो एंटीरियर पार्ट में जेनाइटल चैम्बर जो होता है उसमें 3 पार्ट होते हैं, female gonopore, spermathecal pore, collateral gland, very very important. Posterior part में उथिकल चैम्बर होता है। ठीक है, नेक्स्ट जेनाइटल पाउच की बात करें, इसमें क्या क्या पार्ट होते हैं मेल में। डॉर्सल एनस होता है, वेंट्रल मेल जेनाइटल पोर होता है, मेल गोनोपोफाइसिस होता है जिसको फेलोमियर बोलते हैं। फेलोमियर के बारे में पूछा जाता है कैसा स्ट्रक्चर है, तो काइटिनियस एसिमेट्रिकल स्ट्रक्चर होता है जो मेल गोनोपोर से सराउंडेड होता है। अब हमारे एक खास पार्ट आया एनल सर्काई और एनल स्टाइल। एनल सर्काई जो है मेल में भी आपको देखने को मिलेगा और फीमेल में भी देखने को मिलेगा ये, लेकिन जो एनल स्टाइल होता है सिर्फ ये मेल में होगा। तो स्टाइल कौन दिखाएगा? तो मेल दिखाएगा, ये एब्सेंट होता है फीमेल्स में। दोनों कहाँ मिलेंगे? तो एनल सर्काई 10 सेगमेंट में और ये 9th sternum पे आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, ये सेंसरी हेयर्स होते हैं जनरली। पूछा जाने वाला यही क्वेश्चन है कि इसमें कौन प्रेजेंट होता है, तो एनल स्टाइल मेल्स में प्रेजेंट होते हैं, फीमेल्स में एब्सेंट है, एनल सर्काई दोनों में होता है प्रेजेंट। अब लेग के बारे में पहले पूछी जाती थी ये पार्ट कि जो Cockroach के लेग हैं, जो आपने देखा प्रोथोरेसिक, मेजोथोरेसिक, तो उसमें पार्ट क्या क्या होते हैं? तो 5 पार्ट होते हैं generally, coxa, trochanter, femur, tibia, tarsus. सबसे बड़ा जो ब्रोडेस्ट पार्ट है वो कॉक्सा होता है, जो स्वेलन होता है पार्ट। नेक्स्ट है स्मॉल जो सबसे पार्ट होता है ट्रोकेंटर, लॉन्ग होता है फीमर और लॉन्गेस्ट होता है टीबिया। आप तो सिर्फ इतना याद रखना, 5 पार्ट होते हैं, 5 सेगमेंट।
नेक्स्ट बात करें हम डाइजेस्टिव सिस्टम, ये आपका इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो डाइजेस्टिव सिस्टम में कुछ पार्ट होते हैं, जैसे ह्यूमन में होता है फेरिंग्स है, इसोफेगस है, क्रॉप है। क्रॉप ह्यूमन में नहीं होता, क्रॉप तो इसमें खास प्रॉपर्टी है। तो क्रॉप का काम क्या है, ये फूड को स्टोर करने का यहाँ पे काम करेगा, फूड स्टोरिंग में ये मदद करता है। नेक्स्ट बात करें गिजार्ड, तो गिजार्ड को प्रोवेंट्रिकुलस भी बोलते हैं और गिजार्ड ग्राइंडिंग में मदद करता है। नेक्स्ट है हिपैटिक सिकी, तो हिपैटिक सिकी जो गैस्ट्रिक सिकी भी बोलते हैं इसे, जो डाइजेस्टिव जूस को सिक्रेट करने में मदद करता है। ये ब्लाइंड ट्यूबल्स भी इसे बोला जाता है। नेक्स्ट है मेसेंट्रॉन, जिसको मिडगट बोला जाता है, एब्जॉर्प्शन में मदद करता है ये। नेक्स्ट पार्ट है मालपिगियन ट्यूबल्स। मालपिगियन ट्यूबल्स जो होते हैं 100 से 150 नंबर है, आप नंबर याद रखेंगे, येलो कलर के होते हैं, एक्सक्रीशन में मदद करते हैं ये, ठीक है। नेक्स्ट हम आगे बढ़े मालपिगियन ट्यूबल्स से, तो इलियम आता है, then colon, then rectum. ये लास्ट पार्ट है, यहाँ से एनस से जो भी एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है वो बाहर आ जाएगा। तो खास बात इसमें हिंडगट के पार्ट हैं ये वाले। आपसे पूछा इसमें से क्या जाएगा वो मैं बता रहा हूं। पहले तो ये पार्ट आपका फोरगट हुआ, ये वाला पार्ट आपका फोरगट और ये वाला पार्ट है मिडगट। तो फोरगट और मिडगट दोनों को ज्वाइंट करने का काम कौन कर रहा है, तो हेपेटिक सीकी, जिसका नंबर है 6 से 8। अब ये आपका मिडगट है, तो मिडगट और हिंडगट, तो इसको जोड़ने का काम कौन कर रहा है, तो ये मालपिगियन ट्यूबुल्स ये काम कर रहा है। मालपिगियन ट्यूबुल्स की नंबर 100 से 150, आपसे यही पूछा जाने वाला है। नेक्स्ट है गिजार्ड की नंबर 6 तिथ इसमें जनरली होते हैं। आप नंबर भी सबके याद रखना कितने क्या है, और गिजार्ड को ही प्रोवेंट्रिकुलस भी बोला गया है। फोरगट की लाइनिंग जो होती है क्यूटिकल से लाइनिंग की जाती है, और हिंडगट जो होती हैं वो ब्रोडर होती हैं मिडगट से। ये हिंडगट आप देख ही रहे हैं, ब्रोडर होती हैं ये मिडगट से। आपको मैं डायग्राम दिखाऊंगा उसमें आपको पता चल जाएगा। नेक्स्ट है blood vascular system, open type की होती है। पहला क्लोज आया था एनालिड्स में, फिर जो आर्थ्रोपोड्स हैं उनमें ओपन टाइप था। विसरल ऑर्गन्स जो होते हैं हेमोसील में होते हैं, ब्लड को बोला जा रहा है, बात हेमोलिम्फ। तो कैसी होती है हेमोलिम्फ ये पूछा जाता है, तो कलरलेस प्लाज्मा होती है और हेमोसाइट्स, मींस कलरलेस प्लाज्मा और प्लस हेमोसाइट्स होती हैं, तब जाकर बनता है ये haemolymph. Blood vessel poorly developed है, कोई डेवलपमेंट ही नहीं है इसमें, ओपन टाइप है तो। हार्ट 13 चैम्बर होते हैं, फनल शेप्ड के, इलोंगेटेड मस्कुलर होते हैं। कैसे होता है ये ट्रांसफर, तो जैसे साइनस है, साइनस से ओस्टिया में ब्लड गया, ओस्टिया से हार्ट में, हार्ट से साइनस में, इस तरह ये चलता आता है। और इसमें एलरी मसल्स भी इसमें पाए जाते हैं। अब आप ये डायग्राम देखो, जो अपर पार्ट हुआ ये फेरिंग्स है आपका, ये सलेवरी ग्लैंड ये पार्ट हो गया, दोनों पार्ट सलेवरी रिजर्वायर ये वाला पार्ट देख रहे हैं आप, इसोफेगस है, क्रॉप है जो कि फूड स्टोर में मदद करेगा, गिजार्ड है जो कि ग्राइंडिंग में मदद करेगा, जो फूड स्टोर हुआ था वो आगे जाएगा। तो ये हेपेटिक सिकी है, हेपेटिक सिकी फोरगट और मिडगट के बीच का ये जंक्शन होता है, ठीक है। तो कितने होते हैं, 6 से 8 होते हैं ये। मिडगट आप देख ही रहे हैं, मिडगट के बाद ये मालपिगियन ट्यूबुल आप देख रहे हैं जिनकी नंबर 100 से 150 है। इलियम आप देख रहे हैं, then कोलोम है, then rectum है। तो इलियम, कोलोन और रेक्टम ये पार्ट आते हैं हिंडगट के। तो हिंडगट और मिडगट को जोड़ने का काम कर रहे हैं मालपिगियन ट्यूबुल 100 से 150। ये अब आगे देखें, ये ये ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम में कुछ पार्ट थे, एंटीरियर एरोटा, एलेरी मसल्स जो मैंने बताया ये खास हैं, जो ब्लैक ब्लैक हैं एलेरी मसल्स हैं। ये आप चैम्बर देख रहे हैं, फनल्स ऑफ चैम्बर, ये 13 चैम्बर होते हैं हार्ट के। ये था open circulatory system of cockroach. अब ये हमारा पार्ट है रेस्पिरेटरी सिस्टम। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम में नेटवर्क होता है ट्रैकिया का, जिसको ट्रैकियल सिस्टम भी हम बोलते हैं। इनमें 10 पेयर्स होते हैं स्पाइरिकल्स के, जो लेटरल साइड में प्रेजेंट रहेंगे। मैंने आपको बताया था प्लूरॉन, प्लूराइट, वो लेटरल साइड में होंगे। स्पाइरिकल्स छोटे छोटे होल होते हैं ये। तो कैसे ये चलता है मूवमेंट, पहले trachea, then tracheal tube, then tracheoles, ठीक है। जैसे हम लोग में प्राइमरी ब्रोंकाई, सेकेंडरी ब्रोंकाई, बिल्कुल ऐसा ही इसमें पार्ट चलता है। स्फिंक्टर से ये पार्ट रेगुलेट होती हैं, डिफ्यूजन का ये पार्ट चलता है। जो ट्रैकिया Cockroach की है और मैमल्स की है, दोनों सिमिलर होती हैं। किस चीज में सिमिलर है ये? हमारे में कार्टिलेगिनियस रिंग होता है, तो इसलिए हमारा जो ट्रैकिया होता है वो कोलैप्सेबल, नॉन कोलैप्सेबल है। तो इस तरह ही Cockroach की भी जो ट्रैकिया होती है नॉन कोलैप्सिबल है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखेंगे आप। नेक्स्ट ये भी पार्ट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन यहाँ से पूछे जा चुके हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम से। पूछा जाता है इससे Cockroach के एक्सक्रीटरी सिस्टम का पार्ट कौन कौन सा है। तो Cockroach के एक्सक्रीटरी सिस्टम में मालपिगियन ट्यूबुल्स जो आपने देखा 100 से 150 नंबर, लाइनिंग होती है ग्लैंडुलर और सिलेटेड सेल से इसकी लाइनिंग होती है। फैट बॉडी से भी एक्सक्रीशन होता है, नेफ्रोसाइट से भी होता है। फैट बॉडी में यूरेट सेल्स होते हैं जो कि वर्टिब्रेट्स के लीवर के एनालॉगस होते हैं, ठीक। इनमें यूरिकोज ग्लैंड भी होता है। ये यूरिकोटेलिक होते हैं क्योंकि इनका यूरिक एसिड ही चीफ प्रोडक्ट होता है। क्वेश्चन जो पूछा गया था वो देखें आप, जो एक्सक्रीटरी सब्सटेंस जो निकलता है इनका, तो पोटेशियम यूरेट के फॉर्म में वो होता है। ये पार्ट क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में। नेक्स्ट बात करें हम आगे, ये हमारा नर्वस सिस्टम। तो नर्वस सिस्टम Cockroach की बहुत ही खास होती है। जैसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि जैसे Cockroach का हेड है तो हमने हेड को काट दिया, ठीक, जो Cockroach का हेड था उसको हमने काट दिया, तो कितने दिन तक Cockroach जिंदा रख सकता है? तो एक वीक तक Cockroach जिंदा रख सकता है, क्योंकि Cockroach के हेड में नर्वस सिस्टम बहुत ही थोड़ा सा होता है। बात करें हम नर्वस सिस्टम के बारे में तो वेल डेवलप्ड नर्वस सिस्टम है, पूरे बॉडी में थ्रू आउट होता है, लेकिन हेड में बीट ऑफ नर्वस सिस्टम होता है। Consist of brain, ventral nerve cord with segmentally arranged paired ganglia. आपसे पूछा जाने वाला पार्ट, 9 सेगमेंटेड गैंग्लिया तो होते हैं, थोरैक्स में कितने तो 3, एब्डोमेन में कितने तो 6। हेड को आपको बताया, हेड को अगर कट करते हैं तो live as long as 1 week. Brain represented by oesophageal ganglion, very very important. तो ओसोफेजल, सुप्रा ओसोफेजल गैंग्लियन में दो पार्ट आते हैं, एंटीना और कंपाउंड आईज। सेंस ऑर्गन जो है Cockroach के वो ये हैं, antenna, eyes, maxillary palp, labial palp और एनल सर्काई, ठीक। तो एनल सर्काई आपको बताया मैंने, मेल और फीमेल दोनों में प्रेजेंट रहेंगे, खास है। तो सेंस ऑर्गन सारे इंपॉर्टेंट हैं ये। अब हमारा सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट कंपाउंड आईज, जो मैंने शुरू में ही आपको बोला था कंपाउंड आईज के बारे में। तो कंपाउंड आईज जो होते हैं वो छोटे छोटे यूनिट्स के बने हुए होते हैं जिनको ओमेटीडिया बोलते हैं। टोटल 2000 हेक्सागोनल यूनिट्स होते हैं उनमें।
हेक्सागोनल की यूनिट्स होती हैं, टोटल 2000 नंबर होता है इनका। काम क्या होता है? मोज़ाइक विजन में काम होता है। मोर सेंसिटिविटी लेस रेजोल्यूशन, बच्चे उल्टा कर देते हैं, लेस सेंसिटिविटी मोर रेजोल्यूशन, बिल्कुल नहीं होगा तो मोर सेंसिटिविटी लेस रेजोल्यूशन, कि नॉक्टर्नल विजन में इनको मदद करता है रातों में। तो ये पार्ट थी हमारी कंपाउंड आइज के बारे में। आप 2000 हेक्सागोनल यूनिट्स याद रखेंगे और यूनिट्स का नाम है ओमेटीडिया। अभी पार्ट आता है हमारा मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। तो Cockroach में मेल और फीमेल दोनों सेपरेट होते हैं, तो डायोसियस हम बोलेंगे। पेयर ऑफ टेस्टिस, अब ये सेगमेंट आप याद रखेंगे, सेगमेंट होते हैं चौथे से छठे एब्डोमिनल सेगमेंट्स में होते हैं टेस्टिस। टेस्टिस के बाद स्पर्म जो बनेगी वास डिफरेंस में आएंगी, वास डिफरेंस के बाद इजैकुलेटरी डक्ट में, then male gonopore. Glands होते हैं सेमिनल वेसिकल्स या स्पर्म को स्टोर करते हैं स्पर्मेटोफोर्स के फॉर्म। नेक्स्ट है accessory reproductive gland, mushroom shaped gland, very very important. होता कहाँ है? तो छठे से सातवें सेगमेंट पे। ये यूट्रिकुलर ग्लैंड भी इसको बोलते हैं। तो आपने देखा कि 4 से 6 में तो टेस्टिस हो गया और 6 to 7 में मशरूम ग्लैंड हो गया, आप याद रखेंगे। नेक्स्ट आगे बढ़ें, ये है female reproductive gland. Female reproductive gland में क्या होता है, जो ओवरीज होती हैं वो सेकंड से 6 सेगमेंट तक, आपने देखा टेस्टिस 4 से 6 सेगमेंट और 6 to 7 क्या है, मशरूम शेप्ड ग्लैंड, जिसको यूट्रिकुलर ग्लैंड भी बोलते हैं। नेक्स्ट हम आगे देखें तो आगे ये हमारा पार्ट है पेयर ऑफ ओवरी जो होते हैं, आपने देखा ही। इसमें 8 ओवेरियन ट्यूबुल्स होंगे जिनको ओवरियोल्स बोला जा रहा है, then oviduct, then vagina, then genital chamber, then pair of spermatheca, then genital chamber में ये बाहर जाकर खुल जाता है। पेयर ऑफ स्पर्मेथिका 6 सेगमेंट में प्रेजेंट होंगे। इनमें कोलेटरल ग्लैंड होता है, मैं आपको डायग्राम में दिखाऊंगा, जो कि ब्रांच होता है, 1 पेयर होता है, left side more branching, left side में ब्रांचिंग ज्यादा होती है। नेक्स्ट फर्टिलाइज्ड, अब फर्टिलाइजेशन होगा कैसे? तो जो फर्टिलाइज्ड एग्स होते हैं, जो फीमेल होती हैं, तो कैप्सूल में इनको इनकेस करती हैं, जिनको ऊथीका बोला जाता है। ऊथीका का 8 mm लॉन्ग होता है, रेडिश कलर का जनरली होता है, रेडिश से ब्लैकिश ब्राउन कलर का भी होता है। ऊथीका को जो फीमेल पार्ट, फीमेल रिप्रोडक्टिव जो फीमेल होती हैं, फीमेल Cockroach, वो इसको कहीं हाई ह्यूमिडिटी वाली जगह पे इसको ड्रॉप करती हैं। उसके बाद जो फीमेल होती हैं 9 to 10 ऊथीका, जो आपको एक उथीका को गिराया गया हाई ह्यूमिडिटी पे, तो वैसे 9 to 10 ऊथीका को फीमेल प्रोड्यूस करती हैं और एक उथीका में 14 से 16 अंडे होते हैं। तो आप सोच लो कितने अंडे बन गए। नेक्स्ट है पोरोमेटाबोलस डेवलपमेंट होता है, मींस डेवलपमेंट निम्फल स्टेज के थ्रू होता है, निम्फ से फिर एडल्ट का जाकर फॉर्मेशन होता है। इसमें 1 साल लगते हैं और ये 13 टाइम फिर ग्रो कर जाता है निम्फ से एडल्ट में।
निम्फ के पास विंग्स नहीं होंगे, मैच्योर रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स नहीं होगा, छोटा बच्चा है तो इनमें विंग्स और रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते भी नहीं है। नेक्स्ट है इंटरेक्शन विद मैन, तो नो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस। और एक पार्ट पहले पूछा गया था ये क्वेश्चन इंसेक्ट्स के बारे में कि इंसेक्ट्स में जो सर्कुलेटरी फ्लूइड होता है तो वो ट्रांसफर ऑफ गैसेस में हेल्प नहीं करता है जैसे हमारे में करता है। They have tracheal tube network जिससे डायरेक्ट रेस्पिरेशन वो कर पाते हैं। नेक्स्ट ये आप Cockroach का ये पार्ट देख रहे हैं, ये आपका male reproductive system of cockroach का ये पार्ट है। आपको मैंने बताया ये सब part, phallic gland, small tubules, आप ये लेबलिंग याद रखोगे, ठीक है। पूछे जाते हैं जो टेस्ट सीरीज वगैरह होते हैं उसमें आते हैं ये सब क्वेश्चन। आप ये एनल सर्कस तो देख ही रहे हो ये वाला पार्ट, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे। हाँ, तो मैंने आपको क्या बताया कि लेफ्ट साइड पे ये ब्रांचिंग ज्यादा होती है, ये जो कोलेटरल ग्लैंड का ब्रांचिंग है ये ज्यादा होता है, तो कोलेटरल ग्लैंड इसमें सबसे खास पार्ट ही होता है। और स्पर्मथीका जहां स्पर्म आकर स्टोर होती हैं, और ये जेनाइटल पाउच इसको बोल रहे हैं, जेनाइटल चैम्बर और वेस्टिबुलम को। और ये गोनोपोफाइसिस आप टीथ लाइक स्ट्रक्चर यहाँ पर देख ही रहे हो। तो ये हमारा पार्ट कंप्लीट हुआ रिप्रोडक्टिव सिस्टम ऑफ Cockroach के साथ ही हमारा पूरा Cockroach ये पार्ट कंप्लीट हुआ। एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है, मैंने आपको सब पार्ट इंपॉर्टेंट जो है इनमें बता दिए हैं। Thank you for watching this video, have a nice day.